Lockdown के इस दौर में पुलिस लोगों को समझा समझा कर परेशान है कि घर से बाहर मत निकलिए, सोशल डिस्टेंस का पालन करिए, मास्क लगाइए, सैनिटाइज़र का उपयोग करिए, लेकिन लोग हैं कि मानने का नाम नहीं ले रहे हैं। लोगों को समझाने के लिए पुलिस तरह तरह के जतन कर रही है। कभी समझा रही है तो कभी डांट रही है, कभी डंडे चला रही है। फिर भी लोगों के दिमाग में बाहर घूमने का चस्का लगा हुआ है। अब ऐसे में पुलिस करे भी तो क्या करे। ऐसा ही एक मामला उत्तर प्रदेश से सामने आया है। उत्तर प्रदेश के इटावा शहर का है ये मामला, जहां पर एक युवक Lockdown तोड़कर घर से बाहर निकल आया। पुलिस ने उसे पकड़ा और उसके बाद जो हुआ वो थोड़ा हैरान कर देने वाला है। पुलिस युवक को अपने साथ चौकी लेकर गई और उससे Sapna Chaudhary के गाने पर डांस कराया। इस घटना का वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है। वीडियो में साफ तौर पर देखा जा सकता है कि लड़का Sapna Chaudhary के गाने तेरी आँखियां का यो काजल पर डांस कर रहा है। पुलिस चौकी में कुछ पुलिस वाले भी नजर आ रहे हैं। जहां युवक डांस कर रहा है, वहीं एक पुलिसकर्मी कुर्सी पर बैठा हुआ दिखाई दे रहा है। वहीं आसपास और भी पुलिसकर्मी मौजूद हैं। सोशल मीडिया पर वायरल हुए इस वीडियो को ट्विटर पर शेयर किया गया है, जिसे अब तक काफ़ी बार शेयर किया जा चुका है। और वीडियो को देखकर कहा जा सकता है कि जब Lockdown का उल्लंघन कर लड़का घर से बाहर निकला तो पुलिस ने उसे समझाइश देने के लिए Sapna Chaudhary के गाने पर डांस करवाया ताकि वो आगे से Lockdown का उल्लंघन नहीं करे। एक तरफ ये घटना अच्छे तरीके से देखी जा रही है, वहीं दूसरे तरफ इसे बुरे तरीके से भी देखा जा रहा है। लोगों का कहना है कि ये पुलिस की कार्यप्रणाली के विपरीत है और किसी को भी इस तरह से चौकी मिलाकर डांस करवाना पुलिस की कार्यप्रणाली पर एक प्रश्न चिन्ह खड़ा करता है। इसको लेकर ये भी कहा जा रहा है कि डांस करवाने वाले पुलिसकर्मी को निलंबित कर दिया गया है। ये बताया जा रहा है कि उक्त घटना को ध्यान में रखते हुए इटावा के वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक ने उप निरीक्षक विश्वनाथ मिश्रा, जो कि थाना प्रभारी है, उन्हें लाइन हाजिर कर दिया है। भले ही पुलिस की कार्यप्रणाली पर प्रश्न चिन्ह लग गया हो, लेकिन कुछ लोगों को ये वीडियो बहुत पसंद आ रहा है और लोग इसे जमकर शेयर कर रहे हैं। और वीडियो में डांस करते हुए शख्स की तारीफ भी सोशल मीडिया पर की जा रही है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.